तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एरे के एक method at के बारे में। एट कैसे काम करता है और उसकी हमें ज़रूरत पड़ी क्यों समझते हैं। आप सबको पहले से ही पता है कि एक एरे के अंदर जितनी वैल्यू हैं A B C D E, अगर हमें इन्हें एक्सेस करना है, इन वैल्यू को गेट करना है, तो हम कैसे करते हैं? अगर इंडेक्स वाइज करना हो तो हम क्या लिखते हैं यहाँ पर डेटा और उसके अंदर ज़ीरो। अगर ज़ीरो लिखा हमने तो हमें कौन सी वैल्यू मिलेगी? पहले वाली, क्योंकि एरे कहाँ से इंडेक्सिंग उसकी शुरू होती है? ज़ीरो से। ए ज़ीरो पर है, वैसे ही बी किस पे है? वन पे, सी टू पे, ठीक है। तो हमने क्या लिखा है यहाँ पे? डेटा ज़ीरो। अब अगर मैं इसको कंसोल डॉट लॉग के अंदर डालूँ, कंसोल करा के देखें हम इसको, सेव करते हैं फाइल को, तो देखो कंसोल के अंदर क्या आया? ए। ऐसे ही अगर मुझे डी चाहिए तो मुझे क्या लिखना होगा यहाँ पे? ज़ीरो वन टू और थ्री। डी किस पे इंडेक्स पे? तीन पर। तो मैंने यहाँ पे लिखा डी आ गया। अच्छा, अब मानो इस एरे के अंदर सौ दो सौ पता नहीं कितनी वैल्यू है और आपको नहीं पता, ठीक है, और मैं आपसे कहता हूँ कि मुझे इस एरे के बिल्कुल लास्ट के इंडेक्स की वैल्यू चाहिए, तो आप उसको कैसे निकालोगे? आप थोड़ा अपना दिमाग लगाओगे, बोलोगे यार ये ज़ीरो से स्टार्ट हुआ, वन से, टू से, थ्री से, फोर से, और फिर आप सोचोगे यार इतनी सारी वैल्यूज़ है, मुझे तो पता ही नहीं है कितनी है, तो मैं लास्ट इंडेक्स को कैसे फाइंड आउट करूँ? तो उसके लिए आप क्या करोगे, सिंपल आप थोड़ा दिमाग लगा के यहाँ पे लिख दोगे माइनस वन। पर जैसे ही आप माइनस वन लिखोगे तो आपको पता लगेगा कि ये एरे इस तरीके से काम नहीं करता। आप जैसे ही माइनस वन लिखते हो और सेव करोगे तो आपको ये अनडिफाइंड रिटर्न कर देगा, क्योंकि ऐसा कोई भी इंडेक्स इसमें अभी है ही नहीं, ठीक है। तो मतलब इस तरीके से आप लिखते हो तो इसको नहीं पता चलता कि आप क्या बोल रहे हो, इसको माइनस वन क्या है, ठीक है। तो क्योंकि ये स्टार्ट कहाँ से होता है? ज़ीरो वन टू। तो इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए हमारे पास क्या आया? एट। तो जैसे ही आप यहाँ पे लिखते हो dot at, at, at method लिखोगे आप, ठीक है, और इसको ब्रैकेट्स में ऐसे रैप कर दोगे। तो जैसे ही आप लिखोगे, अब आपको कोई ज़रूरत नहीं है इसके आगे पता करने की इस, इस एरे के अंदर कितनी वैल्यूज़ हैं नहीं है, आपको सिंपल ऐसे लिखना है और सेव करना है। तो देखो आपको क्या मिला, ई, मतलब सबसे लास्ट वाले इंडेक्स की वैल्यू, सबसे लास्ट इस एरे के अंदर सबसे लास्ट इंडेक्स था वो आपको मिल गया। कैसे? माइनस वन से। अब ऐसे ही अगर आप माइनस टू लिखते हो तो आपको क्या मिलेगा? डी, ठीक है। तो ये था दोस्तों एट। एट इस तरीके से काम करता है। एट क्या करता है? पॉजिटिव और नेगेटिव वैल्यूज़ दोनों रिसीव करता है और उसके अकॉर्डिंगली जो भी आपने उसके अंदर पास करी होती है वैल्यू, उसके अकॉर्डिंग आपको उस एरे में से, पर्टिकुलर एरे में से जो आपने डिफाइन किया हुआ है वैल्यू रिटर्न करके दे देता है। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस चैनल की लगातार अपडेट्स के लिए घंटा बजा देना।